आप सभी को जय मसीह की Jesus voice YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। मैं आपसे अनुरोध करता हूं इस वीडियो को आप पूरा देखें और इस वीडियो को आप शेयर भी कर दें। के अंदर घमंड भर गया है। लोग आजकल घमंड करते हैं, मतलब पैसों का घमंड, धन का घमंड, खूबसूरती का घमंड, ताकत का घमंड। कई लोगों के पास पैसा आ जाता है तो ये घमंड आ जाता है कि मेरे पास इतना पैसा है। किसी खूबसूरती के कारण घमंड में आ जाते हैं कि मेरे जैसा खूबसूरत कोई नहीं है, आ जाता है कि मेरा जैसा बुद्धिमान कोई नहीं है। हमारा ये जो शरीर है जिस पर हम घमंड करते हैं वो केवल एक मिट्टी है। बाइबल हमें इसके बारे में बताती है कि हम केवल एक मिट्टी हैं, हम मिट्टी के द्वारा सर्जे गए हैं और एक दिन हम मिट्टी में ही मिल जाएंगे। साथ एक प्रेम के साथ, अच्छे व्यवहार के साथ रहें। आजकल लोगों में ये घमंड आ गया है। आजकल लोग बोलता मैं हिंदू, मैं ईसाई, तुम मुस्लिम, मैं ये, मैं वो मानता हूँ, तू इसको मानता है, तू तो नीच है, मैं ऊंचा हूँ, है तू काला है, मैं गोरा हूँ। इस प्रकार से लोगों के अंदर ये घमंड आ गया है। केवल एक मिट्टी है और वो जल्दी ही मिट्टी में मिल जाएंगे। आए हैं और एक बार हमें जाना पड़ेगा। हमने जन्म लिया है तो मरना भी पड़ेगा। हमने जब जन्म लिया तो हमको पता नहीं था कि हम कहाँ पर जन्म लेंगे, किस प्रकार से हम होंगे, हमें पता नहीं था। वो तो सब कुछ सृष्टिकर्ता को मालूम है। और जब हम इस दुनिया को छोड़कर जाएंगे तो हमें मालूम नहीं है कि हमारी मौत कब आएगी, हमें कब इस दुनिया को छोड़कर जाना पड़ेगा, ये किसी को भी पता नहीं है। सब कुछ परमेश्वर को पता है। तो मैं उत्पत्ति उसका तीसरा अध्याय 19 कलम में लिखा है, अपने माथे के पसीने की रोटी खाया करेगा और अंत में मिट्टी में मिल जाएगा, क्योंकि तू इसी में से निकाला गया है। तू मिट्टी तो है और मिट्टी में ही फिर मिल जाएगा। Praise Lord. यहाँ पर जो मनुष्य की जो औकात है वो बाइबल यहाँ पर स्पष्ट रूप से बताती है। हम परमेश्वर के हाथों की बनाई हुई एक रचना है। हम परमेश्वर के स्वरूप के अनुसार बनाए गए हैं। जो हमारे अंदर जो परमेश्वर ने जो अनमोल रत्न रखा है और वो है आत्मा। लेकिन कई लोग आत्मा का ध्यान नहीं रख रहे, कई लोग इस शरीर का ध्यान रख रहे हैं, कई लोग इस शरीर के लिए परिश्रम कर रहे हैं, लेकिन ये जो शरीर है वो एक दिन छोड़ना पड़ेगा। और इस शरीर के साथ क्या होगा आप जानते हैं। ये शरीर को एक दिन मिट्टी में मिलना पड़ेगा, क्योंकि ये मिट्टी से निकाला गया है। इस दुनिया में सबसे अमीर व्यक्ति क्यों ना हो, वो चाहे सोना चांदी में क्यों ना सोता हो, रुपये पैसे में क्यों ना सोता हो, लेकिन उसे एक दिन मिट्टी में ही मिलना पड़ेगा। ये बाइबल की सत्यता है। ये बाइबल हमें सत्यता बताती है कि जो मनुष्य है वो कितना भी घमंड कर ले, कितना भी अमीर हो जाए, उसके बाद कितनी भी बुद्धि आ जाए, वो कितना भी ताकतवर हो जाए, वो कितना भी बुद्धिमान हो जाए, वो कितनी भी खोजें कर ले, वो कितना भी कुछ कर ले, लेकिन अंत में उससे मिट्टी में ही मिलना पड़ेगा। ये बाइबल मनुष्य के बारे में स्पष्ट रूप से बताती है। सब एक हैं, चाहे वो मुस्लिम हो, चाहे वो हिंदू हो, चाहे वो क्रिश्चियन हो, चाहे वो जैन है, सब कुछ परमेश्वर की रचना है। लेकिन आज लोग समझ नहीं पा रहे हैं। क्रिश्चियन का खून एक ही है, हिंदू का खून एक ही है, मुसलमान का भी खून एक ही है। इस दुनिया में जितने भी लोग रहते हैं सबका खून एक ही है, लाल कलर का। किसी का आपने देखा है किसी का सफेद कलर का खून निकलता है, किसी का ब्लैक निकलता है, ऐसा देखा है। इसलिए मनुष्य आज अपने अपने मार्गों में चल रहा है, अपने अपने लिए धर्म बना लिए हैं, लेकिन हकीकत ये है कि वो परमेश्वर को भूल गए हैं। मौत का कोई भी समय नहीं है। मौत किसी को कहकर नहीं आती है, लेकिन मौत अचानक आ जाती है। इस काम करें, अच्छे भले कार्य करें, वो ही हमारे साथ जाएंगे। तो इस वीडियो में आप देखिए कि किस प्रकार मौत आ जाती है और हमें इस दुनिया को छोड़कर जाना पड़ता है। हमारे साथ भी अगले दिन क्या होगा वो मुझे पता नहीं है और ना आपको पता है कि आपके साथ क्या होने वाला है। इसलिए समय रहते ही अपने आप को खुदा के हाथों में समर्पित कर दें, अपने आप को परमेश्वर के हाथों में समर्पित कर दें, yeshu Masih पर विश्वास करें और उद्धार पाए, पापों की क्षमा पाए और आपके लिए स्वर्ग का दरवाजा खुला है। ये शरीर तो मिट्टी में मिल जाएगा, लेकिन हमारे अंदर एक बहुमूल्य रत्न है, वो है आत्मा। ये परमेश्वर के पास जाएगा। जिसने भेजा है, जिसने दिया है, वो उसके पास लौट जाता है। सभोपदेशक की किताब में लिखा है, भजन संहिता उसका 103 और 15 में लिखा है, क्योंकि वह हमारी सृष्टि जानता है और उसको स्मरण रहता है कि मनुष्य मिट्टी ही है। वो हम धनी अमीर व्यक्ति था और वो था अय्यूब, और अय्यूब क्या कहते हैं आप ध्यान से सुनिए। पहला अध्याय और 20 और 21 कलम में लिखा है, तब अय्यूब उठा और बागा फाड़ सिर मुंडाकर भूमि पर गिरा और दंडवत करके कहा, मैं अपनी माँ के पेट से नंगा निकला और वही नंगा लौट जाऊंगा। यहोवा ने दिया और यहोवा ने ले लिया, यहोवा का नाम का धन्य हो। यहाँ तक कि हमने जो कमाया हुआ धन है वो भी हमारे साथ नहीं आएगा। यहाँ तक कि हमारी जो पत्नी है, हमारे बच्चे हैं, हमारे अड़ोस पड़ोस है, हमारे माता पिता हैं, हमारा जो भी सबसे प्रिय है वो हमारे साथ नहीं आएगा। इसलिए किस बात का घमंड करना, इसलिए किस बात के नफरत करना, मेरे प्रियो आज हमें प्रेम के साथ रहने की जरूरत है। यही बाइबल हमें सिखाती है। और इस पृथ्वी में हम जितने दिन तक रहेंगे उतने दिन तक हम अपने विश्वास को लेकर, अच्छे भले कामों को लेकर हम चलें, और अंत में हमारे लिए पुरस्कार रखा गया है और अंत में हमारे लिए अनंत काल का जीवन है जो कभी नहीं खत्म होने वाला जीवन है। तो आप सभी को जय मसीह की। Praise the Lord.